डियर व्यूअर्स गुड मॉर्निंग मैं अपना चैनल jungle ki duniya शुरू कर रहा हूँ। इसमें आपको दुनिया भर के वाइल्ड एनिमल्स, बर्ड्स और इंसेक्ट की पूरी जानकारी मिलेगी। उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आएगा। हर एपिसोड में नई नई जानकारियाँ मिलेंगी। आज हम बात करेंगे wolf की। इसे हिंदी में भेड़िया कहते हैं। ये पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। इसकी और जानकारी के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मीडियम साइज़ के कुत्ते की तरह से होता है और जर्मन शेफर्ड जो कुत्ता है उससे 90 परसेंट मिलता जुलता होता है। ये बहुत डिसिप्लिन होता है, ग्रुप में रहता है और लेकिन अब ये एंडेंजर्ड एनिमल में आ चुका है। लेटेस्ट सर्वे के हिसाब से अब इंडिया में सिर्फ ये इक्कीस सौ बचे हैं। आज से साठ साल पहले इनकी गिनती लाखों में थी और हर जगह पाए जाते थे। उत्तर प्रदेश में भी हर जगह अवेलेबल थे। पहले मजबूत दरवाजे और दीवार नहीं थे और बिजली भी नहीं थी, तो ये बच्चों को उठाकर घरों से ले जाते और खा जाते थे, तो इनकी बहुत टेरर थी। ये ज़मीन में गुफा बनाकर रहते हैं और अब जंगल कटने और आबादी बढ़ने से ये ख़त्म होते जा रहे हैं। अब इन्हें सरकार रिहेबिलेट कर रही है। आ, ये अब बहुत थोड़े से मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में बचे हैं। बहुत समझदार जानवर होते हैं, पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। पहाड़ों और बर्फीले इलाकों में भी ये कभी भी शिकार करते हुए देखे जा सकते हैं। ये कभी ज़ख्मी नहीं होते। इन्हें ज़ख्मी शेर और चीते का अंजाम पता होता है कि वो ज़ख्मी होकर भूखे मर जाते हैं या लकड़भग्गे उन्हें खा जाते हैं। इसलिए ये हमेशा ज़ख्मी होने से डरते हैं और लड़ाई झगड़े कम करते हैं। इनमें फैमिली बॉन्डिंग बहुत मजबूत होती है। इनमें पेयर होता है। अगर एक मर जाता है तो दूसरा किसी और से वास्ता नहीं रखता और अपने बच्चों को पालकर बड़ा करता है। ये अपने बूढ़े पेरेंट्स की भी देखभाल करते हैं और भूख से मरने नहीं देते। एडाप्टेशन की वजह से कलर और साइज़ में फ़र्क होता है। ये बिल्कुल काले और सफ़ेद भी होते हैं। ये मीलों तक शिकार का पीछा करते हैं और थकाकर काबू में कर लेते हैं। हमेशा ग्रुप में रहते हैं। अगर कोई बच्चा या बूढ़ा इन्हें मिल जाता है तो उसे ये मार देते हैं। मजबूत आदमी को ये अवॉइड करते हैं और इनकी मेन डाइट बकरी, भेड़, हिरन और जंगली सुअर होते हैं। ये मिल बांट कर खाते हैं और आपस में झगड़ा नहीं करते।